नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे ऐप के बारे में जिससे आप कोरोना से जुड़ी सारी जानकारी आसानी से ले सकते हैं। बिहार में कोरोना रोज नए रिकॉर्ड बनाने पर आमदा है। हर दिन मिल रहे मामलों ने पिछले साल के सारे रिकॉर्ड को तोड़ने का काम किया है। सबसे ज्यादा खराब हालात राजधानी पटना की है। पटना में भी संक्रमितों के आंकड़ों ने सभी रिकॉर्ड को तोड़ दिए हैं। हालांकि इस बीच बिहार में स्वास्थ्य व्यवस्था की भी पोल खुल गई है, जिससे एक बात तो साफ है कि सरकार ने पिछले साल से कुछ भी नहीं सीखा है। अगर सीखा होता तो कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी को इतना हल्के में नहीं लिया जाता। यही कारण है कि आज मरीजों की संख्या तो बढ़ गई है, मगर अस्पतालों की व्यवस्था पहले जैसे ही फिसड्डी है। मगर इस बीच बिहार वासियों के लिए संजीवनी का काम करने के लिए Sanjivan App सामने आया है। सबसे पहले आपको बता दें कि Sanjivan App है क्या, तो हम आपको बता दें कि इस प्रकार का ये एक एप्लीकेशन है जिसमें Kovid-19 से बचाव के उपाय, जांच, उपचार, स्वास्थ्य संस्थानों की सूची और अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां उपलब्ध कराई जाती हैं, जो कि महत्वपूर्ण साबित हो सकती है, क्योंकि Kovid-19 के माहौल में हर तरफ से आ रही खबरों में एक चीज जो समान है कि अस्पतालों में बेड की व्यवस्था नहीं मिल पा रही है। इसके कारण मरीजों को एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में आने जाने में काफी ज्यादा समय बर्बाद हो जाता है। लेकिन अब परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अस्पतालों में बेड की अद्यतन जानकारी Sanjivan App पर अब आपको आसानी से मिल जाएगी। विभाग की तरफ से इस ऐप को पिछले साल विकसित किया गया था, जिसको पुनः अपडेट करने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत इस बात की जानकारी दे चुके हैं। उन्होंने बताया कि Sanjivan App को अपडेट करने का काम किया जा रहा है, जिसके बाद संदिग्ध मरीजों को Kovid-19 की जांच के परिणाम की जानकारी एसएमएस के माध्यम से उपलब्ध कराई जा रही है। इसके साथ ही जिला स्तर पर कॉल सेंटर के माध्यम से उन्हें सूचित किया जा रहा है। इसके साथ ही जांच को सुगम बनाने और अन्य सुविधाओं की जानकारी देने के लिए एप्लीकेशन को अपडेट करने का काम किया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार इस मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से कोई भी व्यक्ति को तुरंत जांच को लेकर पंजीकरण भी करवा सकते हैं। इसके साथ ही अपने आसपास के जांच केंद्र पर जाकर Kovid-19 की जांच न्यूनतम समय में करवा सकते हैं, जिसके बाद अब संजीवन मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से निकटतम Kovid-19 सेंटर और dedicated Covid care health centre में उपलब्ध बेड की जानकारी मिलेगी। स्वास्थ्य विभाग के डाटा एंट्री ऑपरेटर को अद्यतन जानकारियों को फीड करने का निर्देश भी जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही संजीवन मोबाइल ऐप के माध्यम से Kovid-19 से बचाव के उपायों, मास्क, सैनिटाइजर इत्यादि के उपयोग और डायल 104 के माध्यम से ऑनलाइन परामर्श की जानकारी भी ली जा सकती है। ऐप के माध्यम से आप सवाल भी पूछ सकते हैं। अब आइए हम आपको बताते हैं कि ऐप के माध्यम से आप किस तरीके से सवाल पूछ सकते हैं। Sanjivan App की एक बात यह खास है कि आप इस ऐप के माध्यम से चैट बॉक्स की सुविधा भी ले सकते हैं। इस पर सामान्य प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं और Kovid-19 से जुड़े अन्य जानकारी भी उपलब्ध की जा सकती है। इसके साथ ही आपको उपलब्धता फीडबैक की सुविधा भी मिलेगी, जहां पर आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। आपको बता दें कि इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि Kovid-19 के बढ़ते संक्रमण के बीच Sanjivan App आपके लिए बेहद कारगर साबित होगा। हालांकि इस ऐप के माध्यम से आपको Kovid-19 से जुड़ी सभी तरह की जानकारी आसानी से मिल जाएगी। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अगर आपके घर में कोई Kovid-19 संक्रमित है तो आप पहले Sanjivan App पर किस अस्पताल में कितने बेड उपलब्ध है, कितने नहीं है, इस बात की जानकारी पहले ले लें, जिससे आपका समय भी बचे और मरीज का इलाज समय पर करना संभव हो सके। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।